दिल्ली के जंतर मंतर से ओलंपिक, एशियन और कॉमनवेल्थ पदक विजेताओं द्वारा जो भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष हैं बृजभूषण शरण जी, उनके खिलाफ प्रदर्शन किया जा रहा है। प्रदर्शन क्यों किया जा रहा है, ये इस बारे में आज हम पूरी डिटेल में बात करेंगे। स्वागत है हमारे YouTube channel Public Media Haryana पर। मैं मेनका देसवाल फिर से हाजिर हूँ आपके समक्ष। आज की जो वायरल खबर है उस वो है कि दिल्ली के जंतर मंतर पर हरियाणा के जो प्रमुख कुश्ती के खिलाड़ी हैं, जिनमें बहुत सारी महिला पहलवान भी हैं और पुरुष पहलवान भी पहलवान भी हैं, वो दिल्ली के जंतर मंतर पर धरना दे रहे हैं और उन्होंने ये साफ साफ कह दिया कि जब तक डब्ल्यूएफआई के चेयरपर्सन यानी कि प्रेसिडेंट कह लीजिए आप कुश्ती महासंघ के, उनका इस्तीफा नहीं लिया जाएगा, वो धरने से नहीं उठेंगे। और जो फेडरेशन है, फेडरेशन ही वो समिति होती है जो सारे नियम बनाती है खिलाड़ियों के लिए और लागू करती है, उसको भंग नहीं किया जाएगा, वो अपना धरना जारी रखेंगे। धरना देने वाले खिलाड़ियों में प्रमुख खिलाड़ी हैं बजरंग पुनिया, विनेश फोगाट, साक्षी मलिक, सत्यव्रत काद्यान और भी बहुत सारे पदक विजेता खिलाड़ी दिल्ली के जंतर मंतर पर धरना दे रहे हैं। और उन्होंने ये साफ कर दिया है कि वो तब तक धरने पर बैठे रहेंगे जब तक इस मामले में जो उनकी मांग है वो पूरी नहीं की जाएगी। आपको पता हो कि कुछ दिन पहले हरियाणा में महिला कोच पर यौन उत्पीड़न मामले में एक मामला बहुत ही ज़्यादा वायरल हुआ था, जिसमें महिला कोच ने संदीप सिंह जो खेल मंत्री हैं हरियाणा के, उन पर बहुत ही गंभीर आरोप लगाए थे और चारों तरफ से जो हमारी खाप पंचायतें हैं और जो महिला कोच है उनकी तरफ से जो खेल मंत्री है उनके इस्तीफे की मांग की गई थी, लेकिन सरकार का रुख मंत्री के प्रति नरम था और ये कहा गया कि जो महिला कोच है वो अनर्गल आरोप लगा रही है, आरोपों की पुष्टि कोर्ट के थ्रू होगी। तो इस मामले में कोई भी ठोस एक्शन जो खेल मंत्री है उनके लिए नहीं लिया गया। महिला कोच ने जो आरोप मंत्री पर लगाए थे उनको महिला कोच को सपोर्ट नहीं किया गया। तो कहीं ना कहीं ये सारी बातें हैं खिलाड़ियों के मन में घर कर गई हैं, क्योंकि उनके साथ भी कहीं ना कहीं गलत हुआ है। और विनेश फोगाट ने तो साफ तौर पर ये कह दिया है जी, जो कुश्ती के अध्यक्ष हैं, जो भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष हैं बृजभूषण शरण, जो कि बीजेपी से सांसद हैं, यूपी के सांसद हैं वो, उन्होंने पता नहीं कितनी लड़कियों का शोषण किया है, मानसिक और शारीरिक। विनेश फोगाट बताती हैं कि अध्यक्ष जी ने मेरा भी मानसिक तौर पर बहुत ही ज़्यादा शोषण किया है। एक समय ऐसा आ गया था जब मैं सुसाइड करने की कगार पर थी। मैं हर दिन ये सोचती थी कि मैं सुसाइड करूँ, अगर मैंने सुसाइड कर लिया तो मेरे परिवार का क्या होगा। वो समय मैंने बहुत ही मुश्किल से निकाला है। और ऐसी बहुत सी लड़कियाँ होती थी जो अपने शोषण की बात विनेश फोगाट के सामने भी रखती थी। और विनेश फोगाट ने ये भी कहा है कि समय आने पर वो उन लड़कियों के नाम भी बताएगी जिनके साथ मानसिक के साथ साथ शारीरिक शोषण भी हुआ है। क्योंकि विनेश फोगाट ने सीधे सीधे ये आरोप लगाए हैं कि जो कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष हैं वो लड़कियों का मानसिक के साथ साथ शारीरिक शोषण भी करते हैं। ऐसी बहुत सी लड़कियाँ हैं जिनका शारीरिक शोषण हुआ है। जब ये सारी बातें अध्यक्ष जी से पूछी गई मीडिया के थ्रू, तो उन्होंने इन आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया और कहा कि मैंने कभी किसी लड़की का शारीरिक शोषण नहीं किया, अगर किसी का किया है तो वो सामने आए। जब प्रूफ मांगने की बात हुई मीडिया के थ्रू, तो विनेश फोगाट ने कहा कि जब शारीरिक शोषण होता है, मानसिक शोषण होता है, तो वो बंद कमरे में होता है, कैमरे के सामने नहीं होता। और रही बात अगर सबूत ही मांग लिए जाएँगे तो हम समय आने पर सबूत भी दे देंगे, क्योंकि हर आरोपी यही कहता है कि उन्होंने ये जो क्राइम है ये नहीं किया, उन्होंने जो आरोप उन पर लग रहे हैं वो काम नहीं किया है। और ऐसा ही अध्यक्ष जी ने कहा, अगर अध्यक्ष जी ने कहा कि अगर ये आरोप सत्य सिद्ध होते हैं तो वो खुद को फांसी लगा लेंगे। तो फांसी लगाने की बात पर बजरंग पुनिया जी ने कहा, जो हमारे कुश्ती के महान खिलाड़ी हैं बजरंग पुनिया, उसने कहा कि वो तो समय आने पर ही पता चलेगा कि आगे क्या होता है। लेकिन एक बात साफ तौर पर बजरंग पुनिया ने कही है कि खेल फेडरेशन ऐसे नियम बनाता है जो दो दिन पहले लागू कर दिए जाते हैं, जिनका पहले अता पता भी नहीं होता। अपने आप नियम बनाए जाते हैं, अपने आप नियम तोड़े जाते हैं। खिलाड़ी पता नहीं कितनी समस्याओं से जूझ कर आगे बढ़ते हैं। इस पर एफ भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष ने कहा कि उन्होंने दिन रात एक करके खिलाड़ियों को आगे बढ़ाया है। उन्होंने अपनी तरफ़ से ही सब कुछ लगा के खिलाड़ियों को आगे बढ़ाया है। खिलाड़ी मेहनत नहीं करना चाहते, वो ट्रायल देने से बचते हैं और जब अंतर्राष्ट्रीय कोई भी इवेंट होता है तो वहाँ पर वो तैयार हो जाते हैं और नेशनल में कोई भी इवेंट हो तो वो ट्रायल देने से बचते हैं, खेलने से बचते हैं। खिलाड़ी मेहनत नहीं करना चाहते, उल्टा उन्होंने खिलाड़ियों पर ही आरोप लगाए हैं। अब देखने वाली बात ये है कि इतने गंभीर आरोप हैं। साक्षी मलिक जी ने तो ये भी कहा है, जो हमारी महिला पहलवान खिलाड़ी है, कि जब तक अध्यक्ष का इस्तीफा मंजूर नहीं होगा तब तक वो नहीं उठेंगे, क्योंकि जब भी वो बाहर खेलने जाते हैं तो उनके साथ कोई भी फिजियोथेरेपिस्ट नहीं होता, क्योंकि फिजियो की ज़रूरत खिलाड़ियों को सबसे पहले होती है कि कोई भी चोट लग जाए या डाइटिंग का जो भी इश्यू हो, वो फिजियो ही हैंडल करता है। लेकिन बावजूद इसके फिजियो न जाकर अध्यक्ष विदेशों में अनिवार्य रूप से जाते हैं और फिजियो का नाम निशान भी नहीं होता, जिसकी खिलाड़ियों को बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है अपने ऐशो आराम के लिए। अध्यक्ष जी फिजियो को ले जाना ज़रूरी नहीं समझते कि खिलाड़ियों की सेहत के साथ खिलवाड़ हो रहा है, उनके लिए क्या सही है, क्या गलत है। अब आगे जो भी प्रक्रिया होगी हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि हम लाइव जाकर तस्वीरें दिखाएँ, लाइव जाकर बात करें, तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर लिखना। और आज इतनी ही अपडेट है कि खिलाड़ियों की आज बातचीत हुई है सरकार से, लेकिन कोई ख़ास निर्णय नहीं आया है। आगे की जो भी अपडेट होगी हम आपसे देते रहेंगे। आज हमें दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।